दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बालिका प्रोत्साहन योजना और गार्गी पुरस्कार योजना। इन दोनों की अंतिम तिथि पहले इकतीस दिसंबर रखी गई थी, इसको बढ़ाकर अब 20 जनवरी कर दिया, मतलब कल इसकी अंतिम तिथि है। इसमें लगभग दो लाख बावन हज़ार बालिकाओं को ये पुरस्कार मिलने वाला है और इसमें से एक लाख तीस हज़ार से ने अब तक आवेदन नहीं किया है। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं इसके बारे में और क्या अपडेट है गार्गी पुरस्कार योजना और बालिका प्रोत्साहन योजना के बारे में। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। इसमें देखो आज की जो अपडेट है जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं, गार्गी अवार्ड अंतिम तिथि में 20 दिन की बढ़ोतरी के बाद भी नहीं बढ़ी आवेदन की रफ्तार। मतलब आपके जो आवेदन करने की रफ्तार है वो बिल्कुल भी नहीं बढ़ी है। 20 दिन आपका टाइम है वो बढ़ा दिया गया है। तो इसके बाद देखो इसमें क्या अपडेट है। दो पॉइंट बावन लाख बालिकाएं पात्र, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि कल, एक पॉइंट तीस लाख अभी भी बाकी। मतलब जागरूकता का अभाव होने की वजह से अब तक एक लाख तीस हज़ार ने आवेदन नहीं किया है। इसमें देख सकते हो आप, बालिका फाउंडेशन की ओर से इस साल राज्य की दो लाख बावन हज़ार चार सौ बारह छात्राओं को गार्गी व बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार प्रदान किया जाना है, लेकिन छात्राएं पुरस्कार के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया में रुचि नहीं दिखा रही हैं। आवेदन की अंतिम तिथि में 20 दिन की बढ़ोतरी करने के बावजूद अब तक पचास फीसदी से अधिक बालिकाएं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन से वंचित हैं। बालिका शिक्षा फाउंडेशन की ओर से नवंबर माह में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई थी, जिसकी अंतिम तिथि पूर्व में इकतीस दिसंबर निर्धारित की गई। इकतीस दिसंबर तक शत प्रतिशत बालिकाओं की ओर से रजिस्ट्रेशन नहीं करवाने के कारण अंतिम तिथि को बढ़ाकर बीस जनवरी किया गया। मतलब इकतीस दिसंबर लास्ट डेट थी, लेकिन आवेदन नहीं आने की वजह से आपकी जो डेट है वो बीस दिन और बढ़ा दी, मतलब बीस जनवरी तक कर दिया, जिसमें अब सिर्फ दो दिन का समय शेष है। मगर अभी तक ऑनलाइन रजिस्टर्ड करने से एक लाख तीस हज़ार नौ सौ सोलह बालिकाएँ बाकी हैं। मतलब एक लाख तीस हज़ार नौ सौ सोलह बालिकाओं ने अब तक ऑनलाइन आवेदन नहीं किया है। शेष रही बालिकाओं के पास अब दो दिन का समय शेष रहा है। पुरस्कार के लिए बीस जनवरी तक ऑनलाइन आवेदन करवाना पड़ेगा। अठारह जनवरी की रिपोर्ट के मुताबिक अब तक एक लाख इक्कीस हज़ार चार सौ छियानवे बालिकाओं ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाया है। इसमें बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार के लिए आवेदन करने वाली छात्राओं की संख्या चौंसठ हज़ार दो सौ चौरानवे है। गार्गी अवार्ड के तहत पात्र बालिकाओं को दो किस्तों में छः हज़ार और बालिका प्रोत्साहन के लिए पाँच हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी। आपको एक बार फिर बता रहा हूँ, जिन लड़कियों के सत्तर दो हज़ार बाईस में दसवीं क्लास में सेवेंटी फाइव परसेंट या उससे ऊपर है तो वो गार्गी पुरस्कार के लिए पात्र है। सत्तर दो हज़ार बाईस के अंदर जो लास्ट ईयर एग्जाम हुई है उसके अंदर की बात कर रहा हूँ, ट्वेल्थ में किसी लड़की के पिचहत्तर परसेंट या उससे ऊपर मतलब नंबर हैं तो वो बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार के लिए पात्र है। टेंथ वाली जो लड़कियां हैं उनको छः हज़ार रुपये दो किस्तों में मिलने हैं, ट्वेल्थ वाली लड़कियों को पाँच हज़ार रुपये एक मुश्त मिलने वाले हैं। तो इस तरह ये मतलब गार्गी पुरस्कार और बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार के अंदर राशि मिलने वाली है। आप ये देखो, इसमें आवेदन में जनाधार जरूरी, खाते में जमा होगी राशि। पात्र बालिकाओं को पुरस्कार की राशि बैंक खातों में ट्रांसफर की जाएगी। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन एसआर नंबर, जन आधार नंबर व जन आधार मेंबर आईडी नंबर जरूरी है। फाउंडेशन के अधिकारियों ने बताया कि बालिका खाता नहीं होने पर माता के खाते में पुरस्कार की राशि ट्रांसफर की जा सकेगी। अब देखो, कैटेगरी वार पात्र छात्राएं और रजिस्ट्रेशन, कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं और कितनी पात्र छात्राएं हैं। तो इसमें देखो, गार्गी प्रथम किस्त के लिए तिरसठ हज़ार दो सौ सड़सठ बालिकाएं पात्र हैं, लेकिन चालीस हज़ार चार सौ बासठ ने रजिस्ट्रेशन करवाया। द्वितीय किस्त के लिए अस्सी हज़ार पाँच सौ इक्यावन पात्र हैं और सोलह हज़ार सात सौ चालीस ने मतलब रजिस्ट्रेशन करवाया। बालिका प्रोत्साहन के लिए एक लाख आठ हज़ार पाँच सौ चौंसठ है और उसमें से चौंसठ हज़ार दो सौ चौरानवे ने ही आवेदन किया है, रजिस्ट्रेशन किया है। इसमें देखो, बीकानेर में नौ हज़ार छः सौ चौबीस बालिकाएँ, चार हज़ार पाँच सौ तेरह आवेदन, तिरपन परसेंट से, मतलब कुल में से तिरपन परसेंट बालिकाओं ने अब तक आवेदन नहीं किया है। बीकानेर जिले में गार्गी और बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार की नौ हज़ार छः सौ चौबीस बालिकाएं पात्र हैं। इनमें से अब तक केवल चार हज़ार पाँच सौ तेरह ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाया है। जिले में पाँच हज़ार एक सौ ग्यारह बालिकाएं आवेदन करने से शेष है। इसके बाद देखो दे रखा है इसमें गार्गी और बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार की पात्र छात्राओं के लिए ऑनलाइन आवेदन पूर्व में इकतीस दिसंबर अंतिम तिथि थी, जिससे बीस जनवरी तक बढ़ाया गया था। अभी भी अनेक छात्राओं ने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया। वंचित छात्राओं के पास अब दो दिन का समय शेष है, मतलब दो दिन का टाइम आपके पास शेष है, मतलब आज और कल का। तो दो दिन में आप आवेदन करना चाहो तो आवेदन कर सकते हो। और आप किसी ऐसी पात्र बालिका को जानते हो जिसके टेंथ में लास्ट ईयर 75% या उससे ऊपर है और या फिर ट्वेल्थ में 75% या उससे ऊपर है, तो उस तक ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर पहुंचाए। आपकी छोटी सी इन्फॉर्मेशन वहाँ तक पहुँचाने से उस बालिका को कुछ लाभ मिल सकता है। तो इस तरह की अपडेट थी। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।